सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नवजीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों को ग्रहण करते हुए उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति, सामर्थ्य, कृपा, अनुग्रह मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज अगस्त की छह तारीख है, मंगलवार है और आज के दिन में हम सभी प्रभु यीशु का रूपांतरण का पर्व को मनाते हैं। प्रभु यीशु का रूपांतरण का पर्व का तात्पर्य यह है, जब प्रभु यीशु मसीह अपने तीन शिष्यों को लेकर ऊंचे पहाड़ पर चले गए प्रार्थना के लिए और उस दौरान वहां पर जो घटना घटी उसका वर्णन है, यानी कि स्वर्ग खुल गया, बादल में से ईश्वर की वाणी सुनाई पड़ी, यह कहते हुए कि यह मेरा प्रिय पुत्र है, मैं इस पर अत्यंत प्रसन्न हूँ, इसकी सुनो। इस प्रकार से पिता ने अपने पुत्र को समस्त मानव जाति के सामने प्रस्तुत किया, प्रकट किया और हम सबों को ये बात बताई कि ईश्वर अपने पिता से प्रसन्न है और हम सभी लोगों को आवश्यक है कि हम उसकी बातों को सुने और इस प्रकार से अपने जीवन में परिवर्तन लाएं, अपने जीवन में नयापन लाएं, अपने जीवन में नए सोच विचार धाराओं को अपनाते हुए अपने आप को नया बनाएं। ये बुलावा आज के दिन में हम सबों के लिए दिया जा रहा है। तो आइए भाइयों बहनों, आज के दिन में जब हम सभी लोग प्रभु यीशु मसीह का रूपांतरण का पर्व मनाते हैं, हम प्रभु से प्रार्थना करें कि हम सबों का रूप नया हो जाए, हमारे सोच विचार नए हो जाए, हमारे मनोभाव नया हो जाए और हम लोग नए व्यक्ति बन जाएं, नई सृष्टि बन जाएं, हमारा पुराना स्वभाव, पुराना रूप बदल जाए, नए में परिवर्तित हो जाए। इसलिए आज के दिन में हम लोग विशेष रूप से इस बात की कामना करते हम लोग प्रार्थना करेंगे। आज का वचन लिया गया है संत मार्कुस के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय दो पद संख्या अध्याय नौ पद संख्या दो से दस का प्रसंग है। यहाँ पर लिखा है, छह दिन बाद ईसा ने पेत्रुस, याकूब और यूहन्ना को अपने साथ ले लिया और वह उन्हें एक ऊंचे पहाड़ पर एकांत में ले चले। एकांत में ले चले ऊंचे पहाड़ पर। निश्चित रूप से एकांत में प्रार्थना करने के उद्देश्य से ऊंचे पहाड़ पर गए। वहां पर एकांत में अपने शिष्यों के साथ वो प्रार्थना में लीन रहे। उनके सामने ही ईसा का रूपांतरण हो गया। जब शिष्यों ने ऊंचे पहाड़ पर पहुंचकर ईसा को देखा कि उनका रूपांतरण हो गया, उनके वस्त्र ऐसे चमकीले और उनके उजले हो गए कि दुनिया का कोई भी धोबी उन्हें उतना उजला नहीं कर सकता था।
यानी कि यहाँ पर प्रभु का मुखमंडल चमकने लगा, प्रभु के वस्त्र चम, चमकने लगे, उनका रूप चम, चमकने लग गया, क्योंकि वे प्रार्थना में थे, प्रार्थना में पिता के साथ लीन हुए थे। यानी कि जो भी व्यक्ति आज के दिन में प्रार्थना में जाता है, प्रार्थना में लीन होता है, उसका मुखमंडल चमक जाता है, उसका स्वभाव चमक जाता है, उसका मनोभाव चमक जाता है, उसका व्यक्तित्व चमकने लगता है। अन्यथा हमारे जीवन में वो कहीं ना कहीं वो चमक की कमी हो सकती है। इसलिए प्रभु के सानिध्य में आते ही, प्रभु के उपस्थिति में आते ही हमारा रूप बदलने लगता है, एक नया हो, हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। इसलिए ये बहुत ही जरूरी संदेश हम सभी लोगों के लिए। प्रभु यीशु मसीह का रूपांतरण का पर्व हम सबों के लिए यही संदेश देता है कि हम भी अपने रूप को यीशु के रूप में, यीशु के रूप में बदल दें। यानी कि मुझे और आपको ये निमंत्रण है कि हम आज के इस आधुनिक युग में यीशु को हमारे हमारे जीवन के द्वारा यीशु को प्रस्तुत करें, यीशु की शिक्षा को हम प्रस्तुत करें। इसलिए प्रभु हमें बुलाता है प्रभु की बातों को सुनने के लिए और उसको ग्रहण करते हुए अपने जीवन में परिवर्तन लाने के लिए प्रभु हमें बुलाता है। शिष्यों को एलियस और मूसा दिखा, दिखाई दिए। उस दिव्य दर्शन में, जब प्रार्थना में वो दिव्य दर्शन हुआ, दिव्य दर्शन में यीशु का रूपांतरण हुआ, उस दौरान शिष्यों को, जो तीन शिष्य थे, उनको एलियस और मूसा दिखाई दिए। पुराने विधान के ये महान व्यक्तित्व दोनों के दोनों एलियस और मूसा दिखाई दिए। वे ईसा के साथ बातचीत कर रहे थे, बातचीत करते हुए दिखाई दिए। यानी कि जब हम प्रार्थना में गहराई में जाते हैं, हमें दिव्य दर्शन हमें मिल सकता है और उस दिव्य दर्शन में हम लोग लोगों को पहचान सकते हैं। दिव्य दर्शन के द्वारा हमें ईश्वर की महान महान मुक्ति विधान मुक्ति विधान की योजना प्रकट होते हुए हमें दिखाई देगी। यानी कि जो प्रार्थना में जाता है उसके जीवन में इस प्रकार से परिवर्तन आता है, इस प्रकार के अनुभव आते हैं। उस समय पेतरुस ने ईसा से कहा, गुरुवर, यहाँ होना हमारे लिए कितना अच्छा है। पेतरुस को लगा कि ये बहुत ही सुंदर समय है। जब वो दिव्य दर्शन देख रहा था, मूसा और एलियस को देख रहा था, प्रभु यीशु को देख रहा था, जिनका मुखमंडल चमक रहा था, इन सभी बातों को देखकर पेतरुस को लगा कि यहीं पर रहना, यहीं पर रहना, यानी कि इस प्रभु की उपस्थिति में रहना, इस नएपन में रहना कितना अच्छा इस बात का, बात को महसूस करते हुए वो कहता है, यहाँ होना हमारे लिए कितना अच्छा है। यानी कि यीशु के सानिध्य में होना, यीशु के उपस्थिति में होना, यीशु के मंदिर में होना, यीशु के दरबार में होना हमारे लिए कितना अच्छा ये अनुभव हमारा होगा। जिस दिन हमारा ये अनुभव होगा, यीशु के पास जाना, यीशु का वचन सुनना, यीशु के दरबार में समय बिताना, यीशु के मंदिर में समय बिताना हमारे लिए कितना अच्छा है, इस बात का ज्ञात होगा, समझ होगी, तब हम मौका ढूंढेंगे बार बार यीशु के सानिध्य में जाने के लिए, यीशु का वचन को पढ़ने का समय निकालने के लिए। एक सुंदर अनुभव है, ईश्वरीय अनुभव। जो हमें अनुभव मिलता है, हम निश्चित रूप से ईश्वरीय, ईश्वरीय जीवन में आगे बढ़ते हैं, प्रभु के नजदीक आते हैं, प्रभु का जीवन पूर्ण रूप से जीने लगते हैं और तब हमारा रूप परिवर्तित होता है, नया होता है, बदलता है और इस प्रकार से लोग हम में यीशु को देख पाएँगे। यही लक्ष्य है, यही उद्देश्य है। एक, तब पेत्रुस इस प्रकार का दिव्य दर्शन देखते हुए कहता है, एक आपके लिए गुरुवर यहाँ होना हमारे लिए कितना अच्छा है, हम तीन तंबू खड़ा कर दें, एक आपके लिए, एक मूसा के लिए, एक एलियस के लिए। यानी कि वहीं पर रहने के लिए वो तंबू तक बनाने की योजना बना रहे थे प्रभु के शिष्य। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कह रहा है, क्योंकि वह सब, वे सब के सब डर गए थे। दिव्य दर्शन को देखकर सब डर गए, घबरा गए, इसलिए उनको मालूम नहीं था क्या बोलना क्या नहीं बोलना। पेत्रुस हालांकि बोल रहा था, यहाँ होना यानी कि इस प्रभु की उपस्थिति में रहना हमारे लिए कितना अच्छा है। तब बादल, तब एक बादल आकर उन पर छा गया और उस बादल में से यह वाणी सुनाई पड़ी। बादल, जो इज़राइल का ईश्वर बादल के रूप में दिन में उनको छाव देता था, वही ईश्वर बादल के रूप में वहां पर आया और उन पर ठहर गया और बादल में से यह वाणी सुनाई दी, यानी कि बादल के गर्जन से यह वाणी सुनाई दी, यह मेरा प्रिय पुत्र है, इसकी सुनो। यानी कि ईश-, ईश्वर पिता परमेश्वर हम सबों को अपने पुत्र यीशु को प्रस्तुत करते हुए कहता है, यह उसका प्रिय पुत्र है, उसकी बात सुनना हम सबों का परम कर्तव्य और दायित्व है। हम कभी प्रभु की बातों को अनसुना नहीं कर सकते। इसलिए प्रभु ईश्वर कहता है, ये मेरा प्रिय पुत्र है, इसकी सुनो। और जो ये यीशु की सुनता है, यीशु की बात सुनता है, यीशु का वचन सुनता है, निश्चित रूप से वह अपने जीवन में आशीषों को बटोरता है। इसके तुरंत बाद जब शिष्यों ने अपने चारों ओर दृष्टि दौड़ाई तो ये उन्हें ईसा के सिवा और कोई नहीं दिखाई पड़ा। जब ये दिव्य दर्शन चल रहा था, उसके बाद जब प्रभु के शिष्यों ने चारों तरफ से देखा, ईसा के अलावा दूसरा कोई नहीं, और सबको सब वहां पर ओझल हो चुके थे।
तो उन्हें ईसा के सिवा और कोई नहीं दिखाई पड़ा। ईसा ने पहाड़ से उतरते समय उन्हें आदेश दिया कि जब तक मानव पुत्र मृतकों में से जी ना उठे तब तक तुम लोगों ने जो देखा उसकी चर्चा किसी से नहीं करो। उन्होंने ईसा की यह बात मान ली, परंतु वे आपस में विचार विमर्श करते थे कि मृतक में से जी उठने का क्या अर्थ हो सकता है। इस प्रकार से भाइयों बहनों, हम सभी देखते हैं प्रभु के रूपांतरण का पर्व के मनाने के संदर्भ में प्रार्थना में स्वर्ग खुल जाता है, प्रार्थना में पिता की वाणी हमें सुनाई देती है, प्रार्थना में ईश्वर हमसे बातें करता है, प्रार्थना में ईश्वर हमें समझाता है, हम सबों के जीवन का लक्ष्य मकसद क्या है, उद्देश्य क्या है, इस बात को समझाता है। उस लक्ष्य को मद्देनजर रखते हुए उसको आ, हासिल करने के लिए हमें सतत प्रयास करने की, मेहनत करने की हमें आवश्यकता है। प्रभु हमें बुलाता है। जिस प्रकार से पिता परमेश्वर ने स्वयं अपने पुत्र यीशु को दुनिया के सामने प्रस्तुत करते हुए कहा, यह मेरा प्रिय पुत्र है, इसकी सुनो। यानी कि इस यीशु की बातों को सुनने का आदेश पिता परमेश्वर ने हम सबों को दिया। जो यीशु की बातों को सुनता, यीशु के नजदीक जाता है, जो यीशु के नजदीक जाता है, यीशु को अनुभव करता है, जो यीशु को अनुभव करता है, एक नया जीवन जीता है। वही प्रभु यीशु मसीह हम सबों को एक नया जीवन दें, ताकि हम सभी यीशु का जीवन जीते हुए लोगों के बीच में प्रभु की सुगंध बने, प्रभु की साक्षी बने, प्रभु की गवाही बने। वही प्रभु हम सबों को आशीषें और बरकतों से भर दें। सबको जय यीशु की, सबको धन्यवाद।